Hey guys, welcome back to Knotty Stitches. आज के इस Neck Design को बनाने के लिए मैंने ये लेफ्ट ओवर पेस्टिंग वाली बुकरम का पीस लिया है और इसके ऊपर हाफ इंच पे इस तरीके से निशान लगाने के बाद एक सीधी लाइन ड्रॉ करेंगे और अब इस लाइन के ऊपर हमें हाफ सर्कुलर शेप्स ड्रॉ करनी है। तो इसके लिए मैंने बॉटल का एक कैप लिया है, इसका डायमीटर 1.2 इंच है। बाकी आप ज़्यादा बड़े कैप्स का इस्तेमाल मत कीजिएगा क्योंकि उससे बड़े-बड़े सर्कल्स ड्रॉ हो जाएंगे। तो अब इस तरीके से नीचे की तरफ लाइंस ड्रॉ करेंगे और अब इन्हें कट कर लेंगे। इसी तरह सारी शेप्स हम कट करेंगे और उसके बाद इनको कपड़े के ऊपर चिपकाएंगे। तो मुझे येलो कलर का डिज़ाइन बनाना है तो इसलिए मैं इस कपड़े के ऊपर इस तरीके से इसको प्रेस से चिपका दूंगी। आप चाहें तो फ्यूज़ पेपर की हेल्प से भी ये शेप्स बना सकते हैं। एक्स्ट्रा कपड़ा अब हम कट करेंगे और इसी तरह सारी शेप्स को चिपका लेंगे। अब हम गला कटिंग करेंगे। तो गले के लिए मैंने फ्यूज़ पेपर लिया है, बीच में से फोल्ड कर लिया है। अब जितना चौड़ा आप गला बनाते हैं, यानी कि अगर आप 3 इंच चौड़ाई लेते हैं गले की, तो आपको यहाँ पे 3.5 इंच लेनी है। तो आधा इंच एक्स्ट्रा हमें रखनी है नॉर्मल से, और इसी तरह से लंबाई भी आपको आधा इंच एक्स्ट्रा रखनी है। जैसे मैं यहाँ पर चौड़ाई 3 इंच लेती हूँ तो यहाँ पे 3.5 इंच ले रही हूँ और लंबाई मैं 8 इंच लेती हूँ तो मैंने यहाँ पर 8.5 इंच ली है। अब इस तरीके से इसको यहाँ पर एक सर्कुलर V शेप ड्रॉ करनी है और इसे कट करके इस गले को भी कपड़े के साथ चिपका देंगे इस तरीके से। अब हम अपनी शेप्स को रेडी कर लेते हैं। तो एक प्लेन कपड़ा रखेंगे, उसके ऊपर जो हमने शेप चिपका के यहाँ पर रखी थी उसे इस तरीके से प्लेस करेंगे और यहाँ पर बिल्कुल बारीक बखिए से बुकरम के साथ साथ हमें सिलाई लगानी है। पक्की सिलाई हमें यहाँ लगानी है ताकि पलटते टाइम ये खुल ना जाए। और अब एक्स्ट्रा कपड़ा कट करेंगे, यहाँ पे, यहाँ से भी कट करेंगे और इसको पलट के सीधा कर देंगे। इस तरीके से हमें सारी की सारी शेप्स को रेडी करना है। ये देखिए, तो अब हमें गले के ऊपर चौक से इस तरह से निशान लगाना है ताकि दूसरी तरफ विजिबल हो जाए। और अब इसे अच्छे से ड्रॉ कर लेंगे। ये निशान हमने अच्छे से यहाँ पर लगा दिया है। और अब हमें डोरी लेनी है। डोरी के पीसेस मैंने कट किए हैं, 2.5 इंच लंबे लंबे पीसेस मैंने कट कर दिए हैं। और अब इस तरीके से एक लूपी बना के हमें इस तरीके से यहाँ पे प्लेस करनी है।
इस तरह से प्लेस करेंगे। और ये चीज़ ध्यान देने वाली है कि हमें लूपी का जो राउंड वाला हिस्सा है वो बाहर की तरफ रखना है और जो कटिंग वाला हिस्सा है वो हमें अंदर की तरफ रखना है। तो ये दो लूपियाँ अटैच करेंगे इस तरह से और उसके बाद हम अपनी टिक्की वाली शेप अटैच करेंगे। ये सारी की सारी शेप्स मैंने इसी तरह से पलट के रेडी कर दी थी और इनको अच्छे से प्रेस भी कर दिया था। तो अब इसे भी हमें इस तरह तरीके से ही अटैच करना है कि इसका जो राउंड वाला हिस्सा है वो बाहर की तरफ रहे। अब ये दो लूपियाँ अटैच करने के बाद अब हम यहाँ पर फिर से दो लूपियाँ अटैच करेंगे। तो इसी तरीके से हम अपने डिज़ाइन को रिपीट करेंगे। पहले दो डोरियाँ, फिर एक टिक्की, फिर दो डोरियाँ और फिर एक टिक्की। तो इस पूरे गले को बनाने के लिए आपको छः टिक्कियाँ चाहिए होंगी। इस तरीके से हम इसको अटैच करते जाएंगे और अटैच करते हुए इस चीज़ का भी ख़ास ध्यान रखना है कि जो हम सिलाई लगाएं वो बिल्कुल चौक वाला जो हमने निशान लगाया था उसके ऊपर ऊपर ही रहे। अब यहाँ पर तीन टिक्कियाँ अटैच करने के बाद ऊपर की तरफ तीन डोरियाँ अटैच करेंगे और एक साइड से गले का ये डिज़ाइन जो है वो ख़त्म कर देंगे। आप टिक्कियों की और डोरियों की लंबाई अपनी अपनी मर्ज़ी के हिसाब से छोटी या बड़ी रख सकते हैं। तो ये एक तरफ तो मैंने अच्छे से इनको अटैच कर दिया है। अब इसी तरीके से हमें पूरे गले पे इनको अटैच करना है अच्छे से। ये देखिए मैंने पूरे गले पर डोरियों को और टिक्कियों को अच्छे से अटैच कर दिया है और इस गले का कपड़ा भी मैंने अंदर की तरफ फोल्ड कर लिया है। यहाँ से रफली मैंने अंदर की तरफ मोड़ के रख लिया है इसको। अब हम इस गले को बनाएंगे जैसे नॉर्मल गला हम बनाते हैं कुर्ते के ऊपर, बिल्कुल उसी तरीके से कुर्ती के राइट साइड पर इस गले को मैंने रखा है और इस तरीके से बिल्कुल बुकरम या फ्यूज़ पेपर जो भी आप यूज़ कर रहे हैं उसके साथ साथ बारीक बखिए से यहाँ पर सिलाई लगानी है इस तरीके से। और सिलाई लगाने के बाद अंदर से एक्स्ट्रा कपड़ा कट करेंगे और छोटे छोटे नॉचेस लगाएंगे।
और नोचेस लगाने के बाद हम इसको पलट के सीधा करेंगे। और पलटते हुए हम ये सारी के सारी डोरियाँ और टिक्कियों को अच्छे से बाहर की तरफ निकाल लेंगे इस तरह से। और यहाँ पर एक बहुत सफाई से टॉप स्टिच लगाएंगे। यहाँ पर भी एक कच्चा टांका लगा लेंगे जिसे हम बाद में उधेड़ देंगे, तुरपाई कर देंगे और उधेड़ देंगे इसको हम बाद में। तो इस तरीके से ये गला मैंने कंप्लीट कर दिया है। तो ये देखिए गला हमारा बनके तैयार हो चुका है। इसके पिछली तरफ भी बहुत सफाई आई है। और इस कुर्ती का जो आपको पिछला गला बनाना है वो नॉर्मल जैसे आप किसी भी कुर्ती का गला बनाते हैं उसी तरीके से बनाना है। अगर आपको इसकी बाजू और घेरे का भी डिज़ाइन देखना है तो आप मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा, मैं आपके लिए उसका वीडियो भी लेकर आऊँगी। तो गाइज़ आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब के बटन के साथ बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि आपको मेरे वीडियोस के रेगुलर अपडेट्स मिल सकें। साथ ही आप हमें Instagram और Facebook पर भी फॉलो कर लीजिए। तो guys thank you so much for watching. Bye bye.